जय श्री राम सभी भक्तों को, जय माता की। फिर एक नई वीडियो के साथ हाजिर हो गए हैं और आज की जो हमारी वीडियो है इसमें जो है किसी भगत का निशा तिवारी नाम की एक महिला है, उन्होंने कहा है और लखनऊ से हैं, वो कहती हैं कि गुरुजी आपने बहुत सारी वीडियो जो है दीपक की बाती के ऊपर बना रखी है कि बाती में फूल क्यों बनता है। आज बताइए कि अगर हम किसी विशेष साधना में या जैसे नवरात्रि के दौरान अगर हमारी पूजा में जो है फूल बन रहा है दीपक में तो उसका क्या कारण होता है। हमारे साथ अंत तक बने रहना, तभी आपको सारी वीडियो समझ में आती है। अगर वीडियो अच्छी लगती है तो लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें। अगर चैनल पे पहली बार देख रहे हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, साथ में बेल आइकन है उसको प्रेस करें ताकि आने वाली हर एक वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले ही आपके फोन में पहुंच जाए। चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो। जय श्री राम।
जय श्री राम, जय श्री बालाजी महाराज, जय माता की। दीपक की बाती में फूल बनना एक आस्था का विषय है और एक शक्ति का विषय है, विश्वास का विषय है। क्यों? जिस शक्ति की हम आराधना कर रहे हैं, जिस शक्ति की हम आराधना करके उसे प्रसन्न करने की कोशिश कर रहे हैं, वो हमारे ऊपर वो करना वही माँ क्या खुश है या नहीं, हम ये जानना चाहते हैं। देखिए, माँ अपने बच्चों से हमेशा ही स्नेह करती है, हमेशा ही प्रेम करती है। अखंड ज्योत आपने लगाई है, अपने आस्था और भावना से लगाई है। और जब आपकी अखंड ज्योत लगती है, अखंड प्रतिज्ञा पर आप कोई खड़े उतरते हो और लगातार दीपक की बाती के अंदर फूल बनना, ज्योत में फूल बनना, दीपक में फूल बनना, अखंड ज्योति में फूल बनना, बातों का फर्क है। अगर लगातार आपकी अखंड ज्योति में फूल बन रहा है, लगातार आपने अखंड ज्योति के अंदर बड़े बड़े फूल देखे हैं, दिल की आकृति के देखे हैं, त्रिमूर्ति की आकृति के देखे हैं, त्रिपुंड रूप में देखे हैं, तो ये अलग अलग इन फूलों के एक बहुत महत्वपूर्ण संकेत है।
कमल के फूल,
देखिए, जो व्यक्ति भगवान की पूजा करता है वो भगवान पे पूर्ण रूप से विश्वास करता है। ये विश्वास का टॉपिक है और जिसकी आस्था जिस इष्ट से लगी है उसकी कृपा उसको प्राप्त होती ही होती है। आप नवरात्रि में अगर लगातार आपकी ज्योति में फूल बन रहा है तो करना वही सरकार की कृपा आपके ऊपर हो गई है, लगातार हो गई है। इसमें आपको संदेह करने की कोई आवश्यकता नहीं, आपको कहीं भटकने की कोई आवश्यकता नहीं है। आप ये इस बात को नॉर्मल मत समझना, क्योंकि लगातार आपकी उस कलावे की बाती के अंदर फूल बन रहा है, ये कोई वो नहीं है, कोई छोटी मोटी बात नहीं है।
छोटी मोटी
स्वयं माँ अपनी कृपा अपने बच्चे पे, अपने लाल पर दे रही है।
और उस फूल का मैं ये भी बताऊंगा आपको, उस फूल का आपको करना क्या है, और उसके बाद आपको लगातार माँ की कुछ ऐसी ऐसी बातें बताऊंगा आपको कि ये इस इंडिकेटर को आपको अपने जीवन में किस प्रकार से उतारना है। देखिए, अगर फूल बन रहा है, कहते कि बाबा तेरे भक्त तेरे भक्ति करने वाला कोई कोई, मानो जो भक्ति प्रभु तक पहुंच रही है, उन्हें रिझा रही है, उन्हें मना रही है, ऐसी भक्ति आप कर रहे हो और आपकी उस भक्ति से वो करना वही सरकार प्रसन्न हो रही है। मां जगत माता आपसे प्रसन्न है, जो दूसरों का कल्याण करती है, जगत का कल्याण करती है। अगर उस मां को आपने रिझा दिया है, आपने प्रसन्न कर दिया है, तो आप सौभाग्यशाली से भी अगर कोई ऊपर की उपाधि है तो आप वो हो। क्योंकि हम जब सच्चे मन से कोई भी कार्य करते हैं, उसमें अपने और उसमें अपना विश्वास और आस्था दोनों डाल देते हैं, तो वो एक अमृत तुल्य हो जाती है। उस अमृत तुल्य में एक शक्ति प्रभावित हो जाती है। वो शक्ति हमारे घर में किसी न किसी के रूप में रहती है। हमारे शरीर पर, हमारे शरीर के इर्द गिर्द एक ऑरा तैयार होने लग जाता है। लोग अगर माँ काली की अखंड ज्योति लगाई है तो माँ काली की शक्तियां आपके पास आएंगी। अगर माँ दुर्गा की लगाई है, और माँ दुर्गा और माँ काली अलग नहीं है, लेकिन दुष्टों का विनाश करने के लिए, जैसे आज काल रात्रि है तो माँ ने अलग रूप लिया है दुष्टों का विनाश करने के लिए, दुष्ट आत्माओं का विनाश करने के लिए, दुष्ट लोगों का विनाश करने के लिए। जो लोग गलत प्रक्रिया करते हैं उनका अंत गलत ही होता है, क्योंकि माँ का जब प्रचंड रूप चलता है तो वो अलग ही रूप में चलता है। और उस रूप को अगर कोई व्यक्ति सोचे कि मैं उस रूप को कैद कर लूंगा, जिस प्रकार से दो तांत्रिक हुए थे, उन्होंने माँ काली को मूर्ति में कैद करने की सोची थी, और उन उनकी क्या हुआ, उन्होंने सबसे पहले माँ काली को पसंद कर लिया था यंत्र रूप में, यंत्र रूप में। लेकिन शंकर भगवान ने ओघड़ रूप लेकर माँ काली को बंधन से मुक्त किया और उस दिन के बाद शंकर भगवान की ओघड़ शक्ति भी माँ काली के साथ चलती है। तो इसी प्रकार से क्या होता है कि जब हम विश्वास कर कर अपनी इष्ट देव श्री बालाजी महाराज या माँ दुर्गा की या माँ काली की शरण में जाते हैं, तो वो अपने लाल पर करुणा करती ही करती है और अपने लाल का बाल भी बांका नहीं होने देती। आप इस बात में बिल्कुल भी संदेह मत करना। आप सच्चे मन से मां से हृदय से ये प्रार्थना करो कि हे करुणामयी सरकार, मैं आपकी शरण में हूं। हे मातेश्वरी, हे दास को अपने श्री चरणों का दास बनाइए हे माँ, क्योंकि मैं तो आपके चरणों का दासी बनना चाहती हूँ। मेरे जीवन में और कोई और लक्ष्य नहीं है। मेरे घर की रक्षा कीजिए, मेरे परिवार की रक्षा कीजिए। मुझे धन दौलत कुछ नहीं चाहिए, सिर्फ आपके चरणों का आसरा चाहिए। ये ज्योति की बाती का फूल बनना ये बहुत बड़ा इंडिकेटर है आपके ऊपर। माँ आपको चुन रही है अपने कार्य के लिए। आप धर्म के प्रति कार्य करने के लिए आतुर हो, इंडिकेटर है आपके ऊपर, क्योंकि अखंड ज्योति और कलावे की बाती में फूल बनना, डेली फूल बनना, ये कोई छोटी बात नहीं है, आश्चर्यजनक बात है आपके लिए, क्योंकि आपके परिवार के ऊपर कृपा की ये जो कृपा प्राप्त हो गई आपके परिवार के ऊपर, लगातार अखंड ज्योति पर अगर फूल बन रहे हैं।
छोटी बात है। अच्छा।
और अखंड ज्योति का मतलब होता है अखंड प्रतिज्ञा, और मां उस आपकी अखंड प्रतिज्ञा से बहुत ज्यादा खुश है। इसको कभी हल्के में मत जाने देना आप। आज से, अभी से आप अपनी भक्ति को दुगना बढ़ा दीजिए। अगर जहां आप आधा घंटा देते थे वहां एक घंटा निकाल कर देने लग जाइए, और भी ज्यादा। और देखना, अपनी इस इंडिकेटर को अधिक से ज्यादा शेयर मत कीजिए, अपने गुरु से शेयर कीजिए, अपने इष्ट देव से शेयर कीजिए, उन्हीं के साथ वार्तालाप कीजिए बस। और अपने कोई घर का बुजुर्ग है जिसके प्रति आप जिसका सम्मानजनक देखते हो, जिन्होंने आपको कभी मार्गदर्शन दिया है, उनसे शेयर कीजिए। अधिक से ज्यादा लोगों से शेयर करने की कोई आवश्यकता नहीं है। इसे और बढ़ाइए इस तप को। कहते हैं माँ की और बाबा की जो इस जन्म में भक्ति करता है, आने वाले जन्म में भी उनका पुजारी बनता है, उनकी कृपा प्राप्त करता है। सात जन्मों के पाप नष्ट हो जाते हैं माँ और बाबा की सेवा करने से। इसी प्रकार से माँ और बाप जो आपके घर में, आपके पिता या माता आपके घर में है, उनकी सेवा भी करने से। अगर आप उनकी तिरस्कार करते हो और उनकी सेवा करते हो तब भी वो स्वीकार नहीं करते। घर में माँ बाप को भी कष्ट नहीं होना चाहिए। लेकिन अगर ये जोत की बाती में फूल बन रहा है तो आपने चिमटी से उस फूल को एकत्रित करना है। एकत्रित करने के बाद उस फूल से एक दिव्य तिलक लगाइए, जिस उस तिलक को आप विशेष तौर पर अपनी मांग में भी लगा सकते हो, अपने कान के पीछे भी लगा सकते हो। अगर आप किसी को दिखाना नहीं चाहते तो अपने मस्तक पर भी लगा सकते हो, और उस तिलक का थोड़ा सा पान भी कर सकते हो।
मस्तक पर।
अगर आपको लगता है शरीर में कोई रोग है, अगर कोई और व्यक्ति भी है, कोई रोगी है, कोई परेशान है, आपको लगता है कि ये व्यक्ति परेशान है, तो उस तिलक को आप उसके मस्तक पर भी लगा सकते हो। अगर कहीं ना कहीं उसको रोग है कहीं पर, तो उस जगह भी लगा सकते हो। अगर जब ये तिलक की शक्ति आप देखोगे, खुद महसूस करोगे, जहां जहां आप इस तिलक को लगाओगे उस उस जगह पर अपने आप ही प्रभाव उत्पन्न होने लग जाएगा, क्योंकि ये आपने अपनी कर्म से कमाया, अपनी मेहनत से इस कृपा को कमाया है। तो बोलिए जय सीताराम, जय माता की। ये जो अखंड ज्योति में जो फूल बन रहा है ये कोई छोटा नहीं है, माँ ने स्वयं आपको चुना है। जय माता।